मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी नवीन दर्शकों, मैं बात कर रहा हूं जन्म कुंडली में बनने वाले धनाढ्य, लक्ष्मीवान बनने वाले और धन योगों पर। क्यों ऐसा होता है कि दो व्यक्ति मेहनत करते हैं, एक ही जैसे प्रोफेशन में है, एक ही जैसे पढ़ाई लिखाई की है और एक व्यक्ति बड़ी तेजी से आगे बढ़ जाता है और देखते ही देखते उसके पास खुद का मकान, गाड़ी, कुछ विदेश यात्राएं, कुछ वो अपने फ्यूचर के लिए कुछ जमा कर लेता है राशि, और वही दूसरा व्यक्ति जो वैसी ही काबिलियत रखता है लेकिन कभी रुपया पैसा बचा नहीं पाया, जिंदगी भर किराए के मकान में रहे, गाड़ी लेने का सपना सिर्फ सपना ही रह गया। हो सकता है कि दोनों ने पढ़ाई एक जैसी की हो, काबिलियत एक जैसी करते हो, एक ही ऑफिस में काम करते हो, लेकिन भाग्य एक जैसा हो ये ज़रूरी नहीं है। आज के मेरे लक्ष्मी बन, लक्ष्मीवान बनने वाले योगों में से अगला और सबसे ज्यादा फेमस योग है गजकेसरी योग। यह योग कैसे बनता है, इसकी शर्त क्या है, उसके बारे में सबसे पहले बात करते हैं। आप लोग अपनी अपनी कुंडली खोलकर देख सकते हैं। जो मैं बता रहा हूं उन शर्तों की पालना आपकी कुंडली में होती है या नहीं, इसको जानना जरूरी है। जब भी चंद्रमा के साथ आपकी कुंडली में खोल के देखिए, जहां जन्म लग्न लिखा है उस कुंडली के अंदर चंद्रमा जहां पर लिखा हुआ है उनके साथ अगर गुरु लिखे हुए हैं या फिर कुछ कुंडलियों में बृहस्पति लिखे रहते हैं, अगर वो है तो ये गजकेसरी योग है। मान लीजिए कि नहीं है तो जहां चंद्रमा है उससे चौथा घर, चंद्रमा जहां लिखे हैं वो पहला घर होगा ही होगा, उसके अगला घर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा। उस घर में अगर बृहस्पति लिखे हुए हैं या फिर सातवें घर में बृहस्पति लिखे हुए हैं या दसवें घर में बृहस्पति या गुरु लिखे हुए हैं, तो समझ लीजिए कि आपकी कुंडली में बन गया है गजकेसरी योग। चंद्रमा के साथ साथ गुरु यदि लग्न से भी केंद्र में हो, कोई भी आपका लग्न हो सकता है, फर्स्ट, फोर्थ, सेवंथ और टेंथ हाउस, इन चारों भावों में कहीं पर भी गुरु और चंद्रमा दोनों ही लिखे हुए हैं, तो समझ लीजिए कि ये गजकेसरी योग आपके लिए ज्यादा फायदेमंद है। कई बार जब मैं लोगों से मिलता हूं और मैं कहता हूं कि गजकेसरी योग है, लोग कहते हैं श्रीमाली जी बहुत सारे rajyog है, बहुत सारे पंडितों ने मुझे इसके बारे में जानकारी दी है, लेकिन मेरे साथ तो कुछ भी ऐसा नहीं हुआ है। मैं तो आज भी दो वक्त की रोटी के लिए मोहताज हूँ, मैं मेहनत ज़्यादा करता हूँ, रुपया पैसा मेरे यहाँ टिकता नहीं है। ये सारी चीज़ें वो बताते हैं। यानी गजकेसरी योग होना और वो इफेक्टिव होना, ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। कई बार कुंडली में योग बहुत अच्छे होते हैं लेकिन वो दशा नहीं आ पाती है, दशाओं की डिग्री बड़ी कमज़ोर रहती है, उन ग्रहों पर पापी ग्रहों का प्रभाव ज़्यादा है। बहुत सारी स्थितियां हो सकती हैं जिसमें से अगर आपकी कुंडली में इफेक्टिव गजकेसरी योग है, जिसमें गुरु चंद्रमा उच्च के स्वग्रही और केंद्र में विराजमान है, कॉम्बिनेशन बड़ा अच्छा है, तो आपके लिए वो गजकेसरी योग बहुत फेमस बनाने का काम करता है। यह एक सुप्रसिद्ध राजयोग है।
इस योग में जन्म लेने वाला व्यक्ति तेजस्वी होगा। उसका चेहरा, आंखें देखते ही पता लगेगा कि हाँ, इसके अंदर कुछ दैवत्य या देवीय तत्व जरूर है। वह व्यक्ति धनी होगा। उसके धन का अगर हम हिसाब किताब लगाएं तो आज आप लोग अपने अपनी कुंडली में अगर गजकेसरी योग खोज पाते हैं तो समझ लीजिए जो मैं बात कर रहा हूं वो लगभग आपके ऊपर अक्षर अक्षर पालना होती है। जैसे आपका कोई भी काम पैसे की वजह से डिले हो सकता है, डिस्टर्ब कर सकता है, लास्ट मोमेंट तक टेंशन दे सकता है, लेकिन काम जरूर पूरे करवाएंगे। मान लीजिए कि आपके पास आज दस हजार रुपये हैं और काम आपके पास पाँच लाख रुपए का आया है, बैलेंस चार लाख और नब्बे हजार रुपये आपके पास कहाँ से आएंगे, आएंगे या नहीं आएंगे ये नहीं पता है। लेकिन अगर गजकेसरी योग है तो समझ लीजिए कि यह डिले हो सकता है, डिस्टर्ब कर सकता है, लेकिन यह काम जरूर पूरा करवाएगा, यानी वह पैसे की व्यवस्था हो जाएगी। अगर गजकेसरी योग आपका इफेक्टिव नहीं है, कमजोर है, नीच के ग्रह है, तो इसमें क्या होगा कि काम तो जरूर पूरे होंगे, डिले हो सकते हैं, लेकिन पैसा कभी नहीं टिकेगा आपके पास। राजप्रिय होते हैं ऐसे लोग, दबंग होते हैं, राजा तुल्य सुख जीवन में प्राप्त करने वाले लोग होते हैं, ऐसे लोग खुश मिजाज लोग होते हैं। गज का अर्थ है हाथी और केसरी का मतलब है सोना, या फिर कुछ लोग इसे शेर की तरह भी कहते हैं। अब गज का मतलब है हाथी, हाथी का अर्थ है कि पैसे पहले ज़माने में लोग हाथी घोड़े पर घुमा करते थे, आज उसके लिए उसकी जगह लग्जरी कार, सुख सुविधाएं आ गई हैं। तो बेहतरीन कार, मकान, सुख सुविधाएं मिलती हैं। व्यक्ति के जीवन में वाहन, आभूषण, धन, धान्य सभी प्रकार के सुख होते हैं। लक्ष्मी की पूर्ण कृपा इन पर बनी होती है। इसमें गुरु और चंद्रमा का जितना अधिक डिग्री सामीप्य होता है उतना ही यह योग प्रभावी ज्यादा होता है। मान लीजिए कि गुरु 26 डिग्री, 27, 28 डिग्री के हैं तो उतना मजा नहीं आ पाएगा। गुरु वहीं 15 डिग्री के या 10 से 20 डिग्री के बीच में गुरु और चंद्रमा है तो समझ लीजिए यह योग ज्यादा फलीभूत हो गया। पंजाब प्रांत पंजाब प्रांत के बेहद साधारण परिवार में, गांव में पैदा होने वाले इंसान जो कि आज टोरंटो में काम कर रहे हैं और इनके पास खुद के 18 गैस स्टेशन हैं और सात इनके पास कन्वीनियंस स्टोर है। साथ में इन्होंने एक बेहतरीन कैलिफोर्निया में इन्होंने ज़मीन ली है और जहाँ पर ये तकरीबन 500 कमरों की एक मोटेल बनाना चाहते हैं और इनका ये सपना है कि आने वाले टाइम में ये 101 मोटेल बनाना चाहते हैं। गरीब परिवार से जुड़ा हुआ इंसान इतने गैस स्टेशन, कन्वीनियंस स्टोर और ग्रोसरी शॉप के साथ साथ मोटेल बनाना चाहते हैं। ये गजकेसरी योग इनका बड़ा प्रभावशाली है। अब इनकी कुंडली में घटित गजकेसरी योग की बात हम करेंगे। मैं इस वक्त आपको टेलीविजन के स्क्रीन पर जो जन्म कुंडली दिखाना चाहता हूं, यहां देखिए कन्या लगन की कुंडली है। लग्न में ही शनि विराजमान है। हालांकि Shani iron, chemicals, petrol, oil, building material, transportation, building construction, liquor, coal, properties, ये सारे काम करवाते हैं। तो इन्होंने गैस और पेट्रोल का काम किया है, उसी से धन कमाया। लेकिन हमारा विषय आज कुंडली विश्लेषण न होकर स्पेशल या स्पेसिफिक एक योग पर आधारित है।
उसी पर मैं केंद्रित करना चाहूंगा। यहां देखिए, जहां बारह नंबर लिखे हुए हैं वो कुंडली का केंद्र घर होता है, सेवंथ हाउस होता है, बिजनेस का होता है। आपको सिर्फ एक छोटी सी चीज समझनी है कि जहां छह नंबर लिखे हुए हैं, नौ नंबर, बारह और तीन, ये जो घर है ये कुंडली का केंद्र कहलाता है, सेंटर। इनमें कहीं पर भी गुरु और चंद्रमा बैठ जाए तो ये गजकेसरी योग सबसे ज्यादा इफेक्टिव होगा। अब इनकी कुंडली में देखिए बारह नंबर में चंद्रमा है। अगर आपकी कुंडली में हो सकता है कुंभ राशि के हो, मिथुन राशि के हो, मकर राशि, कोई भी राशि के हो सकते हैं। मान लीजिए आपकी कुंडली में यहां पर चंद्रमा बारह नंबर पे है और गुरु साथ में नहीं है, गुरु तीन नंबर में होते, छह में होते, नौ में होते, तो अभी ये गजकेसरी योग इफेक्टिव होता। इसके बदले में और भी हम इससे बाहर निकल जाते हैं। मान लीजिए कि आपकी कुंडली में जहां चार नंबर लिखे हुए हैं वहां चंद्रमा होता है, एक पल एक पल के लिए हम मान लेते हैं, तो गजकेसरी योग कैसे बनता? तो चार जो नंबर जहां लिखे हैं वो वो पहला घर हुआ चंद्रमा का। पांचवा पांच नंबर जो लिखा है वो कुंडली का सेकंड हाउस होता जहां चंद्रमा लिखे है, और छह और सात, मान लीजिए सात नंबर में बृहस्पति होते तो ये गजकेसरी योग बन जाता वापस। इसके बदले में जहां दस नंबर लिखे हुए हैं वहां पर अगर बृहस्पति होते तो भी गजकेसरी योग बन जाता। जहां पर एक नंबर लिखा हुआ है वहां पर अगर बृहस्पति होते तो भी गजकेसरी योग बनता, और जहां चार नंबर लिखे उनके साथ होते तो भी गजकेसरी योग बनता। आप सिर्फ इतना समझ लीजिए कि चंद्रमा से चौथे, सातवें, दसवें या सातवें गुरु हो तो गजकेसरी योग बनता है। यह बहुत प्रसिद्ध और बहुत इफेक्टिव योग है, अतः अति शुभ है। इसके अलावा यह जो व्यक्ति, इनको तो सब कुछ दिया ही है गजकेसरी योग ने। इनके अलावा ऋतिक रोशन, अमिताभ बच्चन, शर्मिला टैगोर, नेस वाडिया, जमनालाल बजाज आदि बहुत सारे ऐसी कुंडलियां हैं जिनकी कुंडलियों में गजकेसरी योग बनता है। अगर मान लीजिए कि 100 लोग पैदा होते हैं तो तकरीबन 10 लोगों की कुंडलियों में गजकेसरी योग पाया जाता है, लेकिन एक लाख में से किसी एक व्यक्ति कुंडली में यह सर्वाधिक इफेक्टिव योग बनता है, जो इतना धन देता है जिसकी कभी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। और जितने लोग ये धन कमाते हैं उतना ही उनके मन में, गजकेसरी योग वाले लोगों के मन में यह भावना जरूर आती है कि हम लोगों का कल्याण भी कर सकते हैं। धन योगों के विश्लेषण पूर्ण सावधानी से करना चाहिए। योग कारक ग्रह और पाप प्रभाव अस्त नीच के ग्रहों का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। आप लोग अपनी अपनी कुंडली खोलकर इस योग के बारे में जानकारी ले सकते हैं। और अगर ये योग आपका कमजोर है तो उसको और इफेक्टिव कैसे बनाया जाए, अगर ये इफेक्टिव है तो इससे और लाभ कैसे लिया जाए, ये जन्म कुंडली विश्लेषण के आधार पर ही बताया जा सकता है। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं। धनतेरस, रूप चतुर्दशी, दीपावली की रात्रि, गोवर्धन पूजा और भाई दूज पर पंच दिवसीय दीपावली समारोह में, दीपावली महोत्सव में आप कौन सी साधना करके क्या लाभ प्राप्त कर सकते हैं जिससे जीवन में सुख, शांति और समृद्धि व्याप्त हो जाए।
आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र जोधपुर ने संपूर्ण दीपावली पूजन पैकेट का निर्माण और उसे प्राण प्रतिष्ठित और अभिमंत्रित किया है, जिसे आप जोधपुर कार्यालय से प्राप्त करके सपरिवार उन साधनाओं को संपन्न करके जीवन में मां लक्ष्मी का आशीर्वाद सदैव के लिए पा सकते हैं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें zero two nine one five one nine double zero double zero, two four three two six two five, nine eight two nine zero two double six two five, eight nine double five eight nine double six two five.
क्या आपको Gurudev Suresh Shrimali जी से मिलने का समय चाहिए? क्या आप वर वधु की कुंडली का मिलान करवाना चाहते हैं या फिर Suresh Shrimali जी से फोन पर संपर्क कर अपनी समस्या का समाधान प्राप्त करना चाहते हैं? साथ ही श्रीमाली जी की यात्राओं एवं उनके प्रवास की संपूर्ण जानकारी चाहते हैं तथा गुरुदेव द्वारा बताई गई सभी तरह की साधनाओं तथा पूजन सामग्रियों की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें zero two nine one five one nine double zero double zero, two four three two six two five, nine eight two nine zero two double six two five, eight nine double five eight nine double six two five. Email info at the rate Graho Ka Khel dot com dot I N. Website W W W dot Graho Ka Khel dot com dot I N.